सुप्रभात छात्रों, मैं एस एम कनिष्ठ महाविद्यालय की प्राध्यापिका श्रीमती भामरे मैम। आज इस वीडियो में नया पाठ आपको पढ़ाने जा रही हूँ, आदर्श बदला। आदर्श बदला यह सुदर्शन जी द्वारा रचित एक बहुत ही अच्छी कहानी है। तो चलो छात्रों, इस कहानी के रचनाकार सुदर्शन जी के बारे में पहले हम जानते हैं, पहले उनका परिचय लेते हैं। सुदर्शन जी का जन्म 29 मई अठारह को सियालकोट में हुआ। सुदर्शन जी का वास्तविक नाम बद्रीनाथ है। उनका पूरा नाम है पंडित बद्रीनाथ भट्ट। सुदर्शन यह उनका उपनाम है। सुदर्शन जी ने प्रेमचंद जी की लेखन परंपरा को आगे बढ़ाया है। अर्थात क्या कि प्रेमचंद जी को उन्होंने आदर्श माना है। प्रेमचंद जी की कहानियाँ हिंदी साहित्य जगत में बहुत ही प्रसिद्ध है, बहुत ही अच्छी कहानियाँ हैं। कहानी लेखन में प्रेमचंद जी आदर्श माने जाते हैं और उनको ही आदर्श मानकर सुदर्शन जी ने भी कहानियाँ लिखी है। इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि प्रेमचंद जी की लेखन परंपरा को उन्होंने आगे बढ़ाया है। साहित्य को लेकर सुदर्शन जी का जो दृष्टिकोण है वो सुधारवादी आदर्शोन्मुख रहा है। सुधारवादी दृष्टिकोण अर्थात क्या कि उन्होंने अपने साहित्य में जो संदेश दिया है वह समाज को सुधार कर पा समाज में सुधार कर पाए ऐसा संदेश दिया है, समाज में बदलाव कर पाए ऐसा संदेश दिया है। और आदर्शोन्मुख अर्थात क्या कि समाज के लिए आदर्श हो ऐसी कहानियां उन्होंने लिखी है। साहित्य सृजन के अतिरिक्त उन्होंने हिंदी फिल्मों के लिए पटकथाएं लिखी है तथा गीत भी लिखे हैं। सुदर्शन जी द्वारा लिखित हार की जीत यह पहली कहानी है और उनकी यह पहली कहानी हिंदी साहित्य में अपना एक विशिष्ट स्थान रखती है। उनकी कहानियों की भाषा जो है बहुत ही सरल, पात्रानुकूल तथा प्रभावोत्पादक है। और दूसरी बात तो यो कि जो कुछ कहानियाँ सुदर्शन जी लिखते हैं या फिर लिखी है उन्होंने कहानियाँ, वह घटना प्रधान कहानियाँ हैं। अर्थात क्या किसी भी जीवन के किसी भी घटना को, किसी भी प्रसंग को सामने रखकर उससे संबंधित वह कहानी रखते हैं, कहानी रचते हैं, कहानी लिखते हैं। उनकी रचनाओं में प्रयुक्त मुहावरे जो है उनकी साहित्यिक भाषा को जीवंतता तथा कथ्य को प्रखरता प्रदान करती है। ऐसे सुदर्शन जी का निधन 9 मार्च 1967 में हुआ।
छात्रों, जहाँ तक मुझे याद आता है कि अब्राहम लिंकन कहते थे, सामान्य लोग जो है समाज के लिए देवता के समान होते हैं। वैसे ही सुदर्शन जी का जन्म भी एक सामान्य परिवार में ही हुआ है, सामान्य परिवार में भी वो पले बड़े हैं और अपने कहानियों के माध्यम से उन्होंने समाज में सुधार लाने का प्रयास किया है, समाज को बदलने का प्रयास किया है। उनकी जो भी कहानियाँ हैं, आदर्शवादी कहानियाँ हैं। सुदर्शन जी का व्यक्तिमत्व जो है वह बहुमुखी व्यक्तिमत्व है, वो बहुमुखी साहित्यकार रहे हैं। उन्होंने सिर्फ एक ही क्षेत्र में लेखन नहीं किया है, एक ही विधा में लेखन नहीं किया है। उन्होंने कहानी संग्रह लिखे हैं, नाटक लिखे हैं, उपन्यास लिखे हैं तथा प्रहसन भी लिखे हैं। अब प्रहसन अर्थात क्या? प्रहसन एक लघु नाटक है, एक रूपक है। अब यह समझाते वक्त मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूँगी, जैसे कि आप जी मराठी पर हम सीरियल देखते हैं, जैसे कि चला हवा येऊ द्या, उसमें भाऊ कदम जो है, है ना, जिसे सब जानते हैं, जो सबको हंसाता है अपने पात्र के माध्यम से, अपने उस कला के माध्यम से, तो वहाँ पर वो जो छोटा सा रूपक उस वक्त प्रस्तुत करता है वह होता है प्रहसन। जितने एपिसोड आप देखते होंगे, हर एक एपिसोड में नया नया रूपक भाऊ कदम वहाँ पर प्रस्तुत करता है, वह होता है प्रहसन, जो नाटक का बिल्कुल ही छोटा सा रूप होता है। तो छात्र चलते हैं सुदर्शन जी द्वारा लिखित कुछ कृतियाँ हैं, वह जानते हैं कि उन्होंने कौन सी कृतियाँ लिखी है। पुष्पलता, सुदर्शन सुधा, तीर्थमात्रा, पनघट, यह कहानी संग्रह उन्होंने लिखे हैं। सिकंदर भाग्य चक्र, यह कुछ नाटक उन्होंने लिखे हैं तथा भागवती यह उपन्यास उन्होंने लिखा है एवं ऑनररी मजिस्ट्रेट यह प्रहसन भी उन्होंने लिखा है। तो आज जो कहानी हम पढ़ने जा रहे हैं, आदर्श बदला, यह पाठ जो पढ़ने जा रहे हैं यह कहानी विधा से है। अब कहानी विधा क्या है, आप हम इस विधा से बहुत ही वाकिफ है, बहुत ही परिचित है। बचपन में आपने भी कहानियाँ सुनी होगी, आपके दादा दादी ने आपको कहानियाँ सुनी होगी, कहानियाँ पढ़ी होगी, है ना, कहानियों की किताब आपने पढ़ी होगी, उनमें सबसे ज़्यादा आपको याद आती होगी तो अकबर बीरबल की कहानियाँ आपको याद आती होगी, है ना, विक्रम बेताल की कहानियाँ आपने पढ़ी होगी, जो कि हमें बहुत ही अच्छा संदेश देती है। तो चलते हैं कि कहानी, फिर भी कहानी या विधा क्या है उसका परिचय हम संक्षेप में ले लेते हैं। कहानी भारतीय साहित्य की प्राचीन विधा है। कहानी जीवन का मार्गदर्शन करती है, जीवन के प्रसंगों को उद्घाटित करती है, मन को बहलाती है। जैसे मैंने आपको कहा कि बचपन में आपने कहानियाँ सुनी होगी और कहानियाँ सुनने के लिए आप बहुत ही बेताब रहे होंगे, बहुत ही उत्साह से, उमंग से आपने वो कहानियाँ सुनी होंगी, है ना।
अतः कहानी विधा का विभिन्न उद्देश्यों के अनुसार वर्गीकरण किया जाता है। सरल सीधी भाषा, मुहावरों का सटीक प्रयोग, प्रवाहमान शैली कहानी की प्रभावोत्पादकता को वृद्धिंगत करती है। तो छात्रों, आज ये जो कहानी हम पढ़ने जा रहे हैं, आदर्श बदला, इसका थोड़ा बहुत हम परिचय लेते हैं। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने बदला शब्द को अलग ढंग से व्याख्यायित करने का प्रयास किया है। अब बदला यह शब्द तो हम जानते हैं कि जब कोई व्यक्ति हमें परेशान करता है, हमें त्रस्त करता है, तो हमारे दिमाग में आ जाता कि नहीं, मैं इसका बदला लूँगा। बदला क्या कि कोई आपको एक थप्पड़ मारे तो आप उसको और एक थप्पड़ मार देते, ये हुआ बदला। ये बदले की भावना इंसान के मन में अपने आप आ जाती है, ये वास्तव है। उदाहरण के तौर पर अगर आपको कहा जाए कि अगर आपने मकोड़े पर पैर रख दिया, मकोड़ों के, मकोड़े के साथ छेड़खानी की, तो वो आपको काटेगा। ये हुआ उसका बदला, वो बदला लेगा। क्या करता है वो? आपको काट लेता है। तो फिर हम तो इंसान हैं, सहजी मन में, सहजी इंसान के मन में यह भावना आ जाती है। अगर किसी ने आपको परेशान किया तो आप गुस्सा हो जाते हो और बदले की भावना मन में उत्पन्न हो जाती है। यदि वह बदला किसी के मन में उत्पन्न हिंसा को समाप्त कर उसे जीवन का सम्मान करने की सीख देता है तो यह आदर्श बदला कहलाता है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि यह आदर्श बदला है, मैंने सिर्फ बदला शब्द का परिचय आपको करवाया उदाहरण के माध्यम से, लेकिन ये जो कहानी है ये हमें आदर्श बदला क्या होता है इसका परिचय करवाने वाली है। आदर्श बदला क्या कि मन में उत्पन्न हिंसा की भावना को समाप्त कर उसे जीवन का सम्मान प्रदान करना, जीवन की सीख देना, यह हुआ आदर्श बदला। इस कहानी में जो छोटा बैजू है अपने पिता को भजन गाने के कारण तानसेन की क्रूरता का शिकार होता हुआ देखता है और वही बैजू जिसके मन में बदले की भावना उत्पन्न होती है वह तानसेन को संगीत प्रतियोगिता में पराजित कर उसे जीवन दान देता है और संगीत का सच्चा साधक सिद्ध होता है। यह हुआ आदर्श बदला। अर्थात क्या कि वह अपने पिता के समान तानसेन को प्राणदंड नहीं देता, वह उसे जीवन दान प्रदान करता है। इसलिए यह हुआ आदर्श बदला। कलाकार को अपनी कला पर कभी भी अहंकार नहीं करना चाहिए, यह सीख हमें इस पाठ के माध्यम से मिलती है, यह बोध हमें इस पाठ के माध्यम से मिलता है। कला का सम्मान करना ही कलाकार का परम कर्तव्य होता है। यह हम इस पाठ से सीख, यह सीख हमें इस पाठ से मिलती है। छात्रों, यहाँ पर आपको अकबर और तानसेन की तस्वीर दिखाई दे रही होगी। यूँ मैं मैंने इसलिए दिखाई है कि यह जो कहानी हम पढ़ने जा रहे हैं, यह कहानी मुगल, मुगलकालीन अकबर बादशाह के ज़माने की कहानी है। हाँ और आगरा शहर में घटित यह कहानी है। मुगल सम्राट के उस वक्त मुगल सम्राट अकबर बादशाह जो था, वह भारत पर राज्य करता था। उसके दरबार में जो नौ रत्न थे, उन रत्नों में से तानसेन यह एक रत्न था। यह बहुत ही अच्छा रागी था, बहुत ही अच्छा गायक था, बुद्धिजीवी था, है ना। और मुगल सम्राट अकबर बादशाह जो है वह बुद्धिजीवी, खुद तो पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन बुद्धिजीवी लोगों को उसने अपने नौ रत्नों में चुना था। जैसे कि बीरबल था, अकबर बीरबल की कहानियाँ मैंने कहा कि आपको ने सुनी होगी। बीरबल भी अकबर के दरबार में था, नौ रत्नों में से एक था। आ, हमारे चहीते पसंदीदा कवि रहीम भी उसी में से एक थे, है ना। तो छात्रों, तानसेन भी नौ रत्नों में से एक है। तो यह जो कहानी है अकबर के दरबार में घटित, उसके शहर में घटित, आगरा शहर में घटित कहानी है। और तानसेन जो है वह अकबर के दरबार में अच्छा गायक था, अकबर अकबर के नौरत्नों में से था। तो चलते हैं कहानी की तरफ। कहानी हम यहाँ पर शुरू करते हैं। यह है पहला परिच्छेद जो हम देख रहे हैं। तो चलो शुरू करते हैं। परिच्छेद में पढ़ने जा रही हूँ। प्रभात का समय था। आसमान में बरसती हुई प्रकाश की किरणें संसार पर नवीन जीवन की वर्षा कर रही थी। बारह घंटों के लगातार संग्राम के बाद प्रकाश ने अंधेरे पर विजय पाई थी। इस खुशी में फूल झूम रहे थे, पक्षी मीठे गीत गा रहे थे, पेड़ों की शाखाएं खेलती थी और पत्ते तालियां बजाते थे। चारों तरफ खुशियां झूमती थी, चारों तरफ गीत गूंजते थे। इतने में साधुओं की एक मंडली शहर के अंदर दाखिल हुई। उनका ख्याल था, मन बड़ा चंचल है, अगर इसे काम न हो तो इधर उधर भटकने लगता है और अपने स्वामी को विनाश की खाई में गिराकर नष्ट कर डालता है। इसे भक्ति की जंजीरों में, जंजीरों से जकड़ देना चाहिए। तो छात्रों, यहाँ पर पहला परिच्छेद समाप्त होता है। यहाँ पर कहा है कि प्रभात का समय था, सुबह सुबह का समय था। प्रभात यानी सवेरा, सुबह का समय है ना। और आसमान से बरस, आसमान से बरसती हुई प्रकाश की किरणें, सूर्योदय हो चुका था।
रात समाप्त हो चुकी है, अंधेरे को चीर कर सूरज की किरणें पूरी पृथ्वी पर फैली हुई है, नवीन जीवन की वर्षा कर रही थी। बारह घंटों के लगातार संग्राम के बाद प्रकाश ने अंधेरे पर विजय पाई थी। जैसे मैंने आपको कहा कि सुदर्शन जी की जो भाषा है, बहुत ही सरल और प्रभावी भाषा है है ना? इस खुशी में फूल झूम रहे थे, जैसे सुबह का समय है, सवेरा है और सुबह सुबह जैसे कि प्रकाश की किरणों, किरणें जो है वो फूलों को खिला रही है, फूल खिल रहे हैं, फूल झूम रहे हैं, पक्षी जो है ची ची करते हुए मीठे मीठे गीत गा रहे हैं, पेड़ों की शाखाएँ जो है हरी भरी शाखाएँ खिल रही है, पत्ते तालियाँ बजा रहे हैं और चारों तरफ खुशी का माहौल है, चारों तरफ गीत गूंजते हुए नजर आ रहे हैं, प्रकृति के गीत यहाँ पर कहा गया है। और इतने में कहीं से साधुओं की एक मंडली जो है शहर में आ जाती है, आगरा शहर में दाखिल हो जाती है। और साधु जो है उन्होंने संसार का त्याग किया है। उनका ये ख्याल था कि मन बड़ा चंचल होता है, अगर इस मन को हमने व्यस्त नहीं रखा तो वो इधर उधर भटकने लगता है, है ना, और अपने स्वामी को क्या करता है कि विनाश के खाई में गिराकर नष्ट कर देता है। इसलिए ये जो साधु है अपने मन को व्यस्त रखते हैं और गीत गाते हुए जा रहे हैं। कौन सा गीत वो गाते हुए जा रहे हैं हम देखते हैं। सुमर सुमर भगवान को, मूर्ख मत खाली छोड़ इस मन को। क्या कर, क्या इस गीत का अर्थ क्या है देखो कि सुमर सुमर भगवान को अर्थात क्या कि भगवान का स्मरण करते जाओ, मूर्ख मत खाली छोड़ इस मन को, इस मन को खाली मत रहने दो, इस मन को हमने भगवान को अर्पित किया है तो भगवान के ही गीत गाए जाओ। ऐसा वो गीत गाते गाते इस शहर में प्रवेश करते हैं। जब संसार को त्याग चुके थे उन्हें सुरताल की क्या परवाह थी, वो तो गीत यूं ही गाते जा रहे थे। कोई ऊंचे स्वर में गाता था तो कोई अपने यूं आप मुंह में गुनगुना रहा था। सुर ताल ऊंचा नीचा हो रहा था हर किसी का, सुर ताल की उन्हें क्या परवाह थी। और लोग क्या कहते हैं इन्हें इसकी जरा भी चिंता न थी। ये अपने राग में मगन थे कि उतने में ही सिपाहियों ने आकर घेर लिया और हथकड़ियाँ लगाकर अकबर बादशाह के दरबार को ले चले। हुआ यो कि ये अपने राग में ही मगन थे।
गीत गुनगुनाते हुए जा रहे थे। उतने में ही कहीं से सिपाही आ जाते हैं। अकबर बादशाह के सिपाही उन्हें घेर लेते हैं, हथकड़ियाँ लगा लेते हैं और दरबार दरबार की ओर लेकर जाते हैं। छात्र यहाँ पर खुद साधु भी अचंभित हो जाते हैं, उन्हें खुद पता नहीं है, वो उस उलझन में पड़ जाते हैं, आखिर हमने ऐसा क्या गुनाह किया कि हमें हथकड़ियाँ लगाकर अकबर के दरबार की तरफ़ लेकर जा रहे हैं। तो देखते हैं कि सिपाही अकबर के दरबार में उन्हें क्यों लेकर जा रहे हैं। यह वह समय था जब भारत में अकबर की तुति बोलती थी और उसके मशहूर रागी तानसेन ने यह कानून बनवा दिया था कि जो आदमी राग विद्या में उसकी बराबरी न कर सके, वह आगरे की सीमा में गीत न गाए और जो गाए उसे मौत की सज़ा दी जाए। छात्रों, जैसे मैंने पहले ही कहा आपको कि यह जो कहानी है, इस कहानी का जो समय है, यह अकबर बादशाह के समय की कहानी है, जिस वक्त भारत में अकबर की तुति बोलती थी। तुति बोलती थी अर्थात क्या? कि अकबर बादशाह का ही प्रभाव था, उसकी बातों का ही प्रभाव था। उसके मशहूर रागी तानसेन, जो अकबर के नौ रत्नों में से एक था, जिसका मैंने पहले आपको परिचय करवाया है ना, उसने यह कानून बनवा दिया था कि जो आदमी राग विद्या में उसकी बराबरी न कर सके, तानसेन जो था यह बहुत ही मशहूर रागी था और उसे अपने राग विद्या पर अहंकार था और उसी अहंकार की वजह से उसने यह कानून बनवा दिया था कि उसकी राग विद्या में अगर उसकी बराबरी न कर सके तो उसे गीत गाने का हक नहीं है, वो भी आगरे की सीमा में, है ना। वह आगरे की सीमा में गीत नहीं गा सकता था और अगर उसने ऐसा किया तो उसे मौत की सज़ा दी जाए। अब बेचारे वनवासी साधुओं को यह पता तो नहीं था, परंतु अज्ञान भी अपराध है। साधु तो अपने गीत में, अपने भजन में मगन थे और गीत गाते गाते वह कब आगरा की सीमा में आ गए उन्हें पता नहीं था और साथ ही साथ उन्हें अकबर बादशाह के इस कानून का भी पता नहीं था। मुकदमा दरबार में पेश हुआ। तानसेन ने राग विद्या के कुछ प्रश्न साधुओं को पूछे और साधु के पास उनका जवाब नहीं था। साधु उत्तर में मुंह ताकने लगे, मतलब क्या कि एक दूसरे का मुंह देखने लगे। अकबर के होठ हिले और सभी साधु तानसेन की दया पर छोड़ दिए गए। अकबर के होठ हिले अर्थात क्या कि उन्हें प्राण दंड दिया गया और सभी को तानसेन की दया पर छोड़ दिया गया। दया निर्बल थी, वह इतना भार सहन न कर सकी, मृत्युदंड की आज्ञा हुई।
दया निर्बल थी, अर्थात क्या कि खुद तानसेन जो था वह अहंकारी था और इतने साधी, इतने सारे साधुओं को प्राणदंड कैसे माफ किया जाए, इसलिए मृत्युदंड की आज्ञा हुई। केवल एक दस वर्ष का बच्चा छोड़ दिया गया। बच्चा है, इसका दोष नहीं, यदि है भी तो यह क्षमा के योग्य है। छात्रों, यहाँ पर जो चित्र आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो तस्वीर आप देख रहे हैं, यह उस छोटे बच्चे की तस्वीर है, दस वर्ष का बच्चा जो कि जिसका दोष नहीं है, यह सोचकर तानसेन ने उसे क्षमा कर दी थी। परंतु जिन साधु मंडली को, सब साधु मंडली को मृत्युदंड की आज्ञा दी गई थी, उसमें उसके पिताजी भी थे। बच्चा रोता हुआ आगरे के बाजारों से निकला और जंगल में जाकर अपनी कुटिया में रोने लगा, तड़पने लगा। वह बार बार पुकारता था, बाबा तू कहाँ है? देखो छात्रों, यह बच्चा जिसने अपने पिता को खो दिया है ना, आगरा के बाजारों से वह निकलता है, जंगल में आता है, अपनी कुटिया में आता है और रोता है, बेचारा अकेला है, तड़प तड़प कर अपने बाबा को पुकार रहा है, तू कहाँ है? अब कौन मुझे प्यार करेगा, कौन मुझे कहानियां सुनाएगा? लोग आगरे की तारीफ करते हैं, मगर इसने मुझे बर्बाद कर दिया, इसने मेरा बाबा छीन लिया और मुझे अनाथ बनाकर छोड़ दिया। बाबा, तू कहा करता था कि संसार में चप्पे चप्पे पर दलदले हैं और चप्पे चप्पे पर कांटों की झाड़ियां हैं। अब कौन मुझे इन झाड़ियों से बचाएगा? कौन मुझे इन दलदलों से निकालेगा? कौन मुझे सीधा रास्ता बताएगा? कौन मुझे मेरी मंजिल का पता देगा? छात्रों, यह जो छोटा सा बच्चा है अपने पिता के विरोह में तड़प रहा है, रो रहा है, सोच रहा है कि संसार में वो अकेला हो गया है, वो बर्बाद हो गया। जिस आगरे की तारीफ लोग करते थे उसे आगरे शहर ने उसे बर्बाद कर दिया, यह वो सोच रहा है। जैसे उसके बाबा कहते थे कि संसार में चप्पे चप्पे पर दलदले हैं, कांटों की झाड़ियां हैं। अब वो बच, बच्चा अपने बाबा से मानो प्रश्न पूछ रहा है कि मैं तो बहुत ही छोटा हूँ, इन झाड़ियों से मुझे कौन बचाएगा, इन दलदल से मुझे कौन निकालेगा, मुझे जीवन का सीधा रास्ता कौन दिखाएगा, कौन मुझे मेरी मंजिल का पता देगा। और इन्हीं विचारों में डूबा हुआ बच्चा देर तक रोता रहा। इतने में खड़ाऊ पहने हुए और हाथ में माला लिए हुए राम नाम का जप करते हुए बाबा हरिदास कुटिया के अंदर आए और बोले, बेटा शांति करो, शांति करो। उस बच्चे की आवाज़ हरिदास जी ने सुनी और खड़ाऊ पहने हुए, खड़ाऊ पैरों में जो उस ज़माने के लोग पहनते थे, आज हम चप्पल पहनते उसे खड़ाऊ कहते थे। खड़ाऊ पहने हुए, हाथ में माला लिए हुए और राम नाम का जप करते हुए बाबा हरिदास कुटिया के अंदर आते हैं और बच्चे को शांत करने का प्रयास करते हैं। यह जो छात्रों, यह जो चित्र आप देख रहे हैं, एक तरफ हाथ में वीणा धारण किए हुए है, यह है बाबा हरिदास का चित्र। बैजू उठा और हरिदास जी के चरणों से लिपट गया। वह बिलख बिलख कर रोता था और कहता था, महाराज मेरे साथ अन्याय हुआ है, मुझ पर वज्र गिरा है, मेरा संसार उजड़ गया है, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं महाराज। हरिदास बोले, शांति शांति। बैजू फिर भी कहता है, महाराज तानसेन ने मुझे तबाह कर दिया, उसने मेरा संसार सूना कर दिया। फिर भी हरिदास एक ही बात उसे कहते हैं, शांति शांति। बैजू ने हरिदास के चरणों से और भी लिपट कर कहा, महाराज शांति जा चुकी है, अब मुझे बदले की भूख है, अब मुझे प्रतिकार की प्यास है, मेरी प्यास बुझाइए। हरिदास ने फिर कहा, बेटा शांति शांति। देखो छात्रों, यहाँ पर बैजू के मन में बैजू बहुत ही दुखी है। उसके शब्दों से हमें पता चल रहा है कि बैजू बहुत ही दुखी है, अपने पिता के विरोध से वो तड़प रहा है, वियोग से वो तड़प रहा है और उसके मन में जो है बदले की भावना जागृत हो चुकी है। वह कहता है कि मुझे बदले की भूख है, प्रतिकार की प्यास है। फिर भी हरिदास सिर्फ उसे शांत करने का प्रयास कर रहे हैं। बैजू ने करुणा और क्रोध की आंखों से बाबा जी की तरफ देखा। उन आंखों में आंसू थे और आहें थी और आग थी, बदले की आग। जो काम जबान नहीं कर सकती उसे आंखें कर देती है, और जो काम आंखें भी नहीं कर सकती उसे आंखों के आंसू कर देते। और यही काम जो है बैजू के आंखों के आंसू कर रहे थे।
बैजू ने ये दो आखिरी हथियार चलाए और सिर झुकाकर खड़ा हो गया। आंसू, आंखें और आंसू, ये जो दो हथियार थे वह चलाए और बाबा हरिदास के सामने सिर झुकाकर खड़ा हो गया। हरिदास के धीरज की दीवार आंसुओं की बौछार सहन न कर सकी और वह दीवार कांपकर गिर गई। उन्होंने बैजू को उठाकर गले से लगाया और उन्होंने कहा उसे कि मैं तुझे वह हथियार दूंगा जिससे तू अपने पिता की मौत का बदला ले सके। देखो छात्रों, यहाँ पर बाबा हरिदास बैजू की आंखों को देखकर, उसके आंखों में बदले की आंख को देखकर बैजू को कह देते हैं कि मैं तुम्हें वह हथियार दूंगा जिससे तू अपने पिता के मौत का बदला ले सके। बैजू हैरान हुआ और साथ ही साथ उसे खुशी भी हुई इस बात की कि उसे हथियार मिलने वाला है, अपने पिता का बदला वो ले सके, पिता की मौत का बदला वो ले सकेगा। बैजू उछल पड़ा। उसने कहा, बाबा आपने मुझे खरीद लिया, आपने मुझे बचा लिया, अब मैं आपका सेवक हूँ। हरिदास उसे कहते हैं, मगर तुझे ग्यारह बरस तक तपस्या करनी होगी, कठोर तपस्या, भयंकर तपस्या। बैजू जवाब देता है, महाराज आप बारह बरस कह रहे हैं, मैं बारह जीवन देने के लिए तैयार हूँ। मैं तपस्या करूँगा, मैं दुख झेलूंगा, मैं मुसीबतें उठाऊंगा, मैं अपने जीवन का एक एक क्षण आपको भेंट कर दूंगा, मगर क्या इसके बाद मुझे वह हथियार मिल जाएगा जिससे मैं अपने बाप की मौत का बदला ले सकूं? हरिदास ने कहा, हाँ मिल जाएगा। बैजू कहता है, तो मैं आज से आपका दास हूँ, आप आज्ञा दें, मैं आपकी हर आज्ञा का सिर और सिर के साथ दिल झुकाकर पालन करूँगा। तो छात्रों, यहाँ पर हमने देखा कि बैजू किस तरह से रोता है, तड़पता है और बिल्कुल उसी समय बाबा हरिदास कुटिया में प्रवेश करते हैं, बैजू को शांत करते हैं, शांत करने का प्रयास करता है, लेकिन बैजू के शब्दों से आपको पता ही चला हो, चल गया होगा कि बैजू को, बैजू के मन में बदले की आग है, बदले की भावना है, अपने पिता की मौत का बदला वो तानसेन से लेना चाहता है। और जब बाबा हरिदास उसकी आंखों को, आंखों में और आँख, आंसुओं में आग के जो बदले को देखते हैं, उसे गले लगाते हैं, उसे शांत करने का प्रयास करते हैं, उसे कह देते हैं कि मैं तुम्हें वह हथियार दूंगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें बारह बरस तक कठोर तपस्या करनी होगी, एक भयंकर तपस्या करनी होगी। बैजू के मन में जो बदले की भावना है उस भावना में, उस भावना के आवेश में वो कह देता है कि मैं बारह बरस तो क्या बारह जीवन देने के लिए तैयार हूँ, परंतु मुझे अपने पिता के मौत का बदला लेना ही है। और वह अपने आप को पूरी तरह से बाबा हरिदास के चरणों में अर्पित कर देता है और उस दिन से तपस्या में लग जाता है। तो छात्र तो छात्रों, यह हमने पहला भाग पढ़ा जिसमें बैजू अपने आप को बाबा हरिदास के चरणों में अर्पण करता है और यहाँ से उसकी तपस्या शुरू हो जाती है। अगले अगले वीडियो हम पढ़ेंगे अगला भाग। तब तक के लिए अलविदा छात्रों।